Welcome to AKC technical classes. Guys, आज की इस वीडियो में हम आपको Thermal Engineering के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की बात करने वाले हैं। देखिए, प्रीवियस ईयर में आपको देखने को मिले था देखने को मिला था कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें आपके दो हज़ार इक्कीस की, तो जो 2021 में आपका पेपर हुआ था उसमें आपका टोटल थियरी बेस्ड क्वेश्चन ही आपके एग्जाम में पूछा गया था। लेकिन अगर हम बात करें आपके 2022 जो एग्ज़ाम हुआ है आपका सेमेस्टर एग्ज़ाम, उसमें आपके थियरी बेस्ड एंड न्यूमेरिकल दोनों टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे। तो इन सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ ये भी बता दें कि जो आपका ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हुआ था उसका पूरा सॉल्यूशन आपको हमारे YouTube channel AKC technical classes पर देखने को मिलेगा। और जो भी स्टूडेंट पूरा वीडियोस देख लेंगे, जो भी हम सॉल्व कराएंगे हर क्वेश्चन को, वो सब पढ़कर जाते हैं तो उनका नियर अबाउट 50% क्वेश्चन तो ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि अगर आप लोग सेकेंड ईयर में आ चुके हैं तो आपका इतना आइडिया तो लग ही चुका होगा कि जो diploma में सेमेस्टर एग्जाम आपके होते हैं उसमें मैक्सिमम करके क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं, तो बहुत सारे क्वेश्चन आपके रिपीट होते रहते हैं। सो आप लोग ऐसा कीजिए, जितने भी क्वेश्चन हम प्रोवाइड करते हैं आप उन सबको अच्छे से पढ़िए और जो आपके अगर सीनियर जो पास आउट हो चुके होंगे, अगर आप उनसे पूछेंगे तो हमने उनको near about 25 plus most important question provide कराया था, जिसे पढ़कर वो लोग 45 प्लस मार्क्स आसानी से गेन किए थे और उनका परसेंटेज भी काफ़ी अच्छा रहा था। तो आशा करते हैं आप लोग भी कुछ ऐसा ही करेंगे, हमारे साथ लगे रहेंगे और अपनी पढ़ाई करते रहेंगे। तो आप लोग ऐसा कीजिए, सबसे पहले जो हमारा एप्लीकेशन है वो गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल हो चुका है, आप लोग उसको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि जो भी हम 20 plus most important question provide करेंगे वह आपका एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, एक भी रुपये उसका कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, वो हमारे एप्लीकेशन पर ही मिलेगा। तो एप्लीकेशन का नाम है AKC TECHNICAL CLASSES, आप उसको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, या आप उस उसका जो लिंक रहेगा प्ले स्टोर का, जो हमारे एप्लीकेशन का, वो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको दे देंगे, ठीक है, वहाँ से भी आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। ठीक, आप Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि हर सोशल मीडिया पर आपको हमेशा नए नए अपडेट देखने को मिलते हैं। ठीक है, और इसका जो सॉल्यूशन आपको देखने को मिलेगा पूरे पेपर का, वो हमारे यूट्यूब चैनल पर ही देखने को मिलेगा। ठीक है, आज बस हम केवल पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे कि देखते हैं पेपर आपका कैसे पूछा जाता है। तो आपको पता ही होगा जो आपका पेपर होता है वो टोटल आपका 50 मतलब मार्क्स का होता है, 50 नंबर का होता है, जिसमें आपके एक ऑप्शनल क्वेश्चन रहते हैं जो कि आपके तीन में से दो ही क्वेश्चन करने को होते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए फर्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, अभी हम इसका इंग्लिश वर्जन बताएंगे और आप जहाँ तक हो सके आप लोग इंग्लिश वर्जन पर ही ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि जो इंग्लिश वर्ड होते हैं इन सभी सब्जेक्ट के वो काफ़ी सिंपल होते हैं, लगते हैं कठिन है लेकिन वो बहुत ही आसान होते हैं, ठीक है। तो आप इन सभी पर फोकस कीजिए ताकि आपका जो इंग्लिश है वो अच्छा हो सके, क्योंकि अगर हम हिंदी वर्जन की बात करें इसमें कुछ वर्ड ऐसे लिखे हैं जिसे आप समझ ही नहीं पाएंगे। जैसे लिखा क्या है, एकाकी प्रणाली, खुली प्रणाली एवं बंद प्रणाली को उदाहरण सहित समझाइए। तो देखिए ये तो हो गया ओपन सिस्टम या क्लोज सिस्टम, लेकिन इसका मतलब होता है आइसोलेटेड सिस्टम। तो आप तीन प्रकार के सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं तो इन तीनों को अच्छे प्रकार से पढ़िएगा कि किसमें हीट एंड मास का ट्रांसफ़र होता है, किसमें दोनों का ट्रांसफ़र नहीं होता है, किसमें एक का होता है एक का नहीं होता है। तो इन तीनों को आपको अच्छे प्रकार से पूरा डिस्क्राइब करके लिखना पड़ेगा, तब आप पाँच नंबर पाएंगे। और ये पूरा हम सॉल्व आपको ज़रूर कराएंगे, इस पेपर का पूरा सॉल्यूशन हम आपको प्रोवाइड ज़रूर करेंगे। ओके, सेकंड क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि ये न्यूमेरिकल पे है, ठीक है। इसमें दो क्वेश्चन आपसे पूछा है। एक कह रहा है कि जो आपकी एंथैल्पी होती है वो क्या होती है, इसको परिभाषित कीजिए। पहला क्वेश्चन इसमें पूछा कि एंथैल्पी क्या होती है। कभी-कभी आपसे पूछा जाता है कि एंट्रोपी को डिफाइन कीजिए, डिफाइन एंट्रोपी विथ एग्जाम्पल, ठीक है। तो एंथैल्पी और एंट्रोपी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहीं पे आपका एक पूछा जाता है इंटरनल एनर्जी। तो ये दो तीन टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं आपके फर्स्ट चैप्टर से, और इसमें ये दे देगा और उसके साथ एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी जोड़ देता है। जैसे कि पूछा गया है कि एक किलो आदर्श गैस को बीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस से ninety eight point four degree Celsius तक गर्म किया जाता है। यदि R is equal to zero point two six four kilojoule per K G kelvin तथा गामा इक्वल टू one point one eight हो तो विशिष्ट ऊष्मा एवं आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन की गणना कीजिए। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके न्यूमेरिकल में पूछे जाते हैं, ठीक है। यहीं पे अगर हम थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो कह रहा है कि पीवी डायग्राम के माध्यम से जो समतापी प्रक्रम होता है इसको समझाइए और इसमें जो आपका इंटरनल एनर्जी में चेंज होता है वो कैसे आता है, इसका फार्मूला भी आपको डिराइव करना है। तो यहाँ से आपको पाँच नंबर मिलेगा, ठीक है। तो पूरा सोल्यूशन आपको बताएंगे, दिखाएंगे। ये तो बस पेपर का एक पैटर्न है जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, और ध्यान रखिएगा जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होते हैं काफ़ी हेल्पफुल होते हैं आपके आने वाले एग्जाम के लिए, इसलिए आप लोग प्रैक्टिस करते रहिएगा। यहीं पे नेक्स्ट कह रहा है कि जो थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड नियम है वो क्या होता है, इसको लिखिए, और इसी के बेस पे आपका जो कार्नॉट इंजन होता है उसको फिगर सहित आपको डिस्क्राइब करना है। नेक्स्ट कह रहा है कि जो आइस होता है उससे, उससे जो भाप बनता है उसका टीवी डायग्राम बनाना है, किस प्रकार से आपका विस्थापित होता है और इसके लिए जो फार्मूला होता है वो भी आपको डिराइव करना है। नेक्स्ट कह रहा है कि आ, किसी आधुनिक बॉयलर के बनावट एवं उसका सचित्र वर्णन कीजिए। जो आपका बॉयलर चैप्टर है, कभी-कभी आपका स्पेशली दे देता है किसी बॉयलर का नाम, उसके बारे में आपको डिस्क्राइब करना रहता है। लेकिन अब आज के समय में जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं पिछले दो साल से, उसमें कोई भी बॉयलर आप अपने मन से लिख सकते हैं उसका फिगर बनाकर, ठीक है। तो आप फ्री हैं, किसी भी बॉयलर का आप लोग डिस्क्रिप्शन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड में आपका देखिए क्या कह रहा है। थर्ड में भी आपके तीन क्वेश्चन हैं, जिसमें से आपको दो ही करना है। फर्स्ट आपका कह रहा है कि डीजल इंजन के वायु मानक दक्षता का वर्णन कीजिए। जो डीजल इंजन है उसका जो एयर स्टैंडर्ड एफिशिएंसी होती है वो कितनी होती है, इसका आपको डिफाइन करना है, एक फार्मूला होता है, डिराइव करना है उसको, ओके। और इस पर एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखिए उसके साइड में ही पूछ लिया है। क्या कह रहा है कि किसी एयर स्टैंडर्ड डीजल इंजन का जो संपीड़न अनुपात है वह 1.8 तथा इसका जो कट ऑफ रेशियो 2.5 है, तो संपीड़न का जो प्रारंभ है वो 0.9 बार है और जो इसका टेम्परेचर है वो 300 केल्विन है। तो इसकी जो उष्मीय दक्षता है, थर्मल एफिशिएंसी है, वो कितनी होगी, इसको आपको बताना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। सेकंड कह रहा है कि एकल स्तर जो प्रत्यागामी वायु संपीड़क होता है, जो एयर कंप्रेसर होता है, उसका सचित्र वर्णन कीजिए। तो देखिए जो कंप्रेसर होते हैं और आपके कंडेंसर होते हैं, इनमें से आपका एक हर साल एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि पाँच नंबर में फिक्स होता है, तो आपको पूरा पढ़ाना पड़ेगा। दो तीन टाइप के हैं, ठीक। नेक्स्ट कह रहा है कि आपको शॉर्ट नोट लिखना है, थ्रॉटलिंग प्रोसेस क्या होता है, आइडियल एवं वास्तविक गैसें क्या है, आदर्श एवं वास्तविक गैसें क्या होती है, इसके बारे में लिखना है आपको। यहीं पर अगर हम फोर्थ क्वेश्चन की बात करें तो फोर्थ क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि जो आपके फोर स्ट्रोक इंजन होते हैं उसका सचित्र वर्णन करना है, उसके बारे में लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपका इसमें सेकंड क्वेश्चन एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछ लिया है, जो कि लिखा गया है कि किसी इंजन की जो ब्रेक पावर होती है उसके ज्ञात करने का मेथड बताइए, ठीक है। पहले तो थियरी पूछा है, उसके बाद इसमें एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी ऐड कर दिया है। क्या क्या है कि यदि एक ट्रैक्टर के इंजन की गति 1350 आरपीएम है और उसमें जो टार्क जनरेटर है वो 40 किलो न्यूटन मीटर है, तो ट्रैक्टर का जो ब्रेक पावर है कितना होता है। तो जब आप ब्रेक पावर निकाल लेंगे तो आप ट्रैक्टर के ब्रेक पावर तो आसानी से निकाल लेंगे। तो इसका फार्मूला होता है, सब आपको हम डिराइव करेंगे और पूरे पेपर का सोल्यूशन इस चैनल पर आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट कह रहा है संघनन संयंत्र के तत्वों का सचित्र वर्णन कीजिए। देखिए इसमें कुछ हिंदी वर्ड ऐसे हैं जो समझ में नहीं आएंगे, अतः आप लोगों से हमारा यही रिक्वेस्ट है इंग्लिश वर्ड पे ध्यान दीजिए। अगर पेपर आपका आता है तो इसमें इंग्लिश वर्ड के जो क्वेश्चन है उन्हीं का मान्य होता है, अगर कोई क्वेश्चन गलत है तो। जैसे कि कोई क्वेश्चन अगर हिंदी लैंग्वेज में गलत हो गया है, ठीक है, तो कोई क्वेश्चन अगर हिंदी लैंग्वेज में गलत है तो क्या होगा, आपका जो इंग्लिश में रहेगा वही माना जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है लास्ट में कि आपका जो गैस टरबाइन होता है इसके कौन-कौन से पार्ट होते हैं, ठीक है, इसके आप लोग एफिशिएंसी कैसे सुधारेंगे, इसको आपको समझाना है। ओके, यहीं पर अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो जेट इंजन कौन-कौन से हैं, इसके विभिन्न टाइप कौन-कौन से हैं, टर्बोजेट जो इंजन होता है वो काम कैसे करता है, ठीक है, तो टर्बोजेट कैसे काम करता है आपको पता ही होगा, जहाज़ों में यूज होता है। तो इन सब का वर्णन हम लोग देखेंगे जब इसका सॉल्यूशन करेंगे तब। इसके पहले सॉल्यूशन तो अभी दो तीन दिन बाद ही आएगा, इसके पहले आप अपने सभी दोस्तों को चैनल के बारे में बता दीजिए और शेयर भी करते रहिएगा वीडियोज़ को, और एप्लीकेशन तो डाउनलोड कर ही लीजिए क्योंकि पास होना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो हमारे एप्लीकेशन पर मिलेगा, कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कि शॉर्ट नोट लिखना है, थर्मल रेडिएशन क्या होता है, एस आई एवं सी आई इंजन में जो प्रदूषण होते हैं, जो पॉल्यूशन होते हैं, उसको हम कंट्रोल कैसे करेंगे। ओके, आइए इसका इंग्लिश वर्जन देख लेते हैं। अब इंग्लिश वर्जन थोड़ा सही लगेगा देखने में भी। क्या कह रहा है कि isolated system, open system and close system क्या होते हैं, इसका एग्जांपल सहित आपको पूरा डिस्कस करना है, ठीक है। एंथैल्पी क्या होती है डिराइव कर लीजिए, इसका फार्मूला क्या होता है, सब आपको लिखना पड़ेगा। न्यूमेरिकल क्वेश्चन की बात करें तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन हमने आपको पीछे बता ही दिया कैसे पूछा गया है। नेक्स्ट कह रहा है कि आइसोथर्मल प्रोसेस, देखिए आपने चार या पांच टाइप के प्रोसेस पढ़ा होगा, ठीक है, तो उसके चारों पांचों आपको पढ़ना पड़ेगा, सब में कुछ ना कुछ कॉमन है, ठीक है। तो आइसोथर्मल मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट, ठीक, तो ऐसे कुछ ना कुछ सभी में कॉमन वर्ड आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आप लोग वहाँ से ये सब देख लीजिएगा और अच्छे से अपनी स्टडीज ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद अगर सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो कह रहा है सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स क्या होता है, तो जितने भी थर्मोडायनामिक्स लॉ हैं आपको टोटल पढ़ना पड़ेगा। अगर हम 2020 की बात करें, 2021 की बात करें, जब पेपर हुआ था तो उसमें थर्मोडायनामिक्स का first, second and zeroth law, मतलब पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह नंबर में तो केवल थर्मोडायनामिक्स का लॉ ही पूछ लिया था, कुछ नहीं, बस कहा explain the thermodynamics first law and फिर आगे दे दिया सेकंड लॉ, उसके बाद दे दिया जीरोथ लॉ, तो पंद्रह नंबर तो यहीं पर फिक्स हो गया। अब इससे अच्छा क्या होगा, उसमें तो स्टूडेंट एकदम खुशी में झूम उठे होंगे कि थर्मोडायनामिक्स से इतना क्वेश्चन पूछ लिया। लोग एक्सपेक्ट किए थे कि हाई हाई क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन वो तो एकदम बेसिक लेवल का उठा दिया था। तो बैक भी काफ़ी बहुत सारे लोगों की आई थी क्योंकि लोग हाई हाई पढ़ कर गए थे, ठीक है। तो आप लोग ऐसा मत कीजिए, पूरा बेसिक टू हाई, ठीक है, अच्छे से पूरा पढ़ते हुए चलिएगा। टाइम तो रहता है, लेकिन पता है diploma वाले लास्ट समय में ही पढ़ाई करते हैं, लास्ट का दस दिन काफ़ी होता है। और आगे बात करें जो फेज डायग्राम होते हैं किसी आइस के लिए वो किस टाइप से होते हैं, ये सब आपको देखने को मिलेगा। चैप्टर सेकंड का फर्स्ट क्वेश्चन ही यही है जो कि आपसे आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है।
यहीं पे कह रहा है कि जो कंस्ट्रक्शन है किसी भी एक प्रकार के बॉयलर का वो आपको बताना है और फिगर भी आपको टोटल बनाना पड़ेगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो कह रहा है कि standard efficiency of diesel engine क्या होती है, डीजल इंजन की एफिशिएंसी, स्टैंडर्ड एफिशिएंसी क्या होती है, इसको आपको लिखना है। इस पर एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आपको देखने को मिला, तो आप इस न्यूमेरिकल क्वेश्चन को भी सॉल्व करिएगा, हम तो कराएंगे ही। यहीं पर नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जो single stage reciprocation air compressor होता है इसका नीट स्केच के साथ आपको वर्णन करना है। अगर पाँच नंबर पाना है तो फिगर तो बनाना ही पड़ेगा। फिगर किसका होना चाहिए? Single stage reciprocating air compressor का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो शॉर्ट नोट्स आपसे लिखने के लिए पूछा जाएगा कि थ्रॉटलिंग प्रोसेस क्या होता है, आइडियल एवं रियल गैसेस क्या होती हैं। तो ये सब तो बेसिक क्वेश्चन है, ये सब आप बचपन से पढ़ते हुए आ चुके आ रहे हैं, ठीक है। यहीं पर अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कह रहा है कि working principle of four stroke IC engine क्या होता है, फोर स्ट्रोक आईसी इंजन का वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, इसके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जो ब्रेक पावर होती है इंजन की वो क्या होती है, इस पर एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखने को मिला। साथ ही साथ आपका यहाँ पे कंडेंसर, जो कंडेंसिंग प्लांट होते हैं किसी एक का आपको बनाना है, तो ये क्वेश्चन भी आपको देखने को मिला। तो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, सॉल्यूशन तो हम देंगे ही। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि गैस टरबाइन के मेन मेन कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं, इसको आपको पूरा लिखना है, डिराइव करना है, इसकी एफिशिएंसी कैसे निकालते हैं, ये सब भी आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। आगे की बात करें तो जेट इंजन क्या होता है, इसमें जो टर्बो जेट होता है वो कैसे काम करता है, विथ एग्जांपल इसका पूरा एक्सप्लेन करना है, तो ये सब आपको हम बताएंगे। साथ ही साथ आपको शॉर्ट नोट लिखना है थर्मल रेडिएशन पे और pollution control for SI and CI engine के लिए। तो गाइस ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन था, ठीक। तो देखिए आप अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर कर दीजिए और अगर चैनल पर पहली बार विजिट किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, बेनिफिट तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। कोई नुकसान नहीं है, कोई चार्ज नहीं रहेगा, सब आपको फ्री दिया जाएगा। और मिलेंगे आपसे हम फिर आने वाली वीडियोज़ में और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आएंगे, जल्द ही लेकर आएंगे आप लोगों के लिए। और अभी तो टाइम टेबल आया भी नहीं है आपका, टाइम टेबल आएगा उस समय अगर हम इम्पोर्टेंट प्रोवाइड करेंगे तो भी आप आसानी से 45 प्लस मार्क्स तो गेन कर ही लेंगे, ठीक है। चलिए बाय बाय, मिलते हैं फिर आपसे हम नेक्स्ट वीडियोज़ में।